Hello friends, psychologykipathshala में हमने पिछले वीडियोस में दो टॉपिक डिस्कस किए थे। एक था कॉन्शियस, सबकॉन्शियस और अनकॉन्शियस माइंड के ऊपर, और दूसरा था इड, ईगो, सुपर ईगो। ये दोनों ही टॉपिक sigmund फ्रायड के दिए हुए हैं और आज भी हम sigmund फ्रायड का एक और कॉन्सेप्ट समझने वाले हैं कि उन्होंने चिंता के बारे में क्या कहा था, जिसको आप एंजाइटी कहते हैं। हम सब लोग चिंतित रहते हैं, लेकिन टेक्निकल डेफिनेशन चिंता की क्या हो सकती है यह समझाने की कोशिश की थी sigmund फ्रायड ने। आप लेकिन इसके पहले आप थोड़ा इधर ध्यान देंगे, ये लिखा है मैंने इड, ये लिखा है ईगो और ये है सुपर ईगो। ये तीनों कॉन्सेप्ट हम समझ चुके हैं, लेकिन इड, ईगो, सुपर ईगो यहां पर इसलिए लिखा है कि इन कॉन्सेप्ट्स का यूज हम इन चिंता को समझने में करने वाले हैं। कि ये तो आपको पता है कि इड, ईगो, सुपर ईगो में ईगो हमारी पर्सनालिटी को कंट्रोल करता है। अगर ईगो डिस्टर्ब होगा, इसका मतलब यह है कि आपकी पर्सनालिटी डिस्टर्ब होगी। इड अगर ज्यादा हावी हो गया तो भी चिंता हो जाएगी, सुपर ईगो ज्यादा हावी हो गया तो भी चिंता हो जाएगी, बाहर के एक्सटर्नल जो एनवायरनमेंट है वो अगर ज्यादा हावी हो गया हम पे तो भी चिंता हो जाएगी। मतलब कि अगर किसी भी परिस्थिति में ईगो डिस्टर्ब हुआ, ईगो वीक हुआ, ईगो हर्ट हुआ, ईगो हर्ट हुआ मतलब अहंकार वाला ईगो नहीं, जो कि कॉन्सेप्ट दिया था sigmund फ्रायड ने, उस ईगो की बात कर रहा हूं। ईगो हर्ट हुआ तब आपको चिंता होगी। तो चिंता होती क्या है? कुछ लोग कहते हैं टेंशन चिंता है, स्ट्रेस चिंता है, डिप्रेशन भी चिंता है, या चिंता जो चिंता ही है। लेकिन ध्यान रखिएगा, डिप्रेशन के अलग सिम्टम हैं, स्ट्रेस के कुछ अलग सिम्टम हैं, या चिंता जिसकी हम बात करने वाले हैं उसके अलग सिम्टम हैं, फोबिया के अलग सिम्टम हैं, प्रेशर के अलग सिम्टम हैं। तो आपको यह समझना पड़ेगा कि फ्रायड ने चिंता के बारे में क्या कहा है। एक सबसे इंपॉर्टेंट बात यह कि अगर आपको चिंता की बात करनी हो, चिंता को समझना हो, तो चिंता का सबसे मुख्य लक्षण होता है डर। डर जिसको आप कहते हैं फियर। फोबिया की बात नहीं कर रहा हूं मैं, कह रहा हूं डर। यदि आप में डर है, यदि आपको किसी चीज से डर लग रहा है, और डर कब के लिए होता है? डर प्रेजेंट मोमेंट के लिए डर नहीं होता है, डर हमेशा होता है फ्यूचर के लिए। आप कहेंगे साहब बात समझ में नहीं आ रही है, तो आप इसको इस तरह से समझें कि आप कहीं रास्ते पर जा रहे हैं और सामने से एक बड़ा वाला कुत्ता आ रहा है। अब जैसे जैसे वो कुत्ता आपके सामने आता है, बिल्कुल पास आता है, आपको डर लगता है। और डर क्या लगता है? ये कुत्ता मेरे को काट ना ले। कब काट, मतलब मेरे को काट ना ले, अभी आगे फ्यूचर में वो काट सकता है।
मैंने अगर पढ़ाई नहीं की तो मैं फेल हो जाऊंगा, मुझे फेल होने का डर है, मतलब कि फेल कब होऊंगा, मैं फ्यूचर में होऊंगा। तो यहां पर दो बातें ध्यान रखनी है। एक, डर चिंता का मुख्य लक्षण है और कभी भी चिंता होगी वो फ्यूचर के लिए होगी, वर्तमान में चिंता नहीं होती है। आप कहते हैं साहब वर्तमान में फील होती है, लेकिन वर्तमान के लिए, इस प्रेजेंट मोमेंट के लिए चिंता नहीं है। चिंता हमेशा होती है फ्यूचर के लिए, और चिंता का मुख्य लक्षण होता है डर। तो sigmund फ्रायड ने कहा कि देखिए साहब, तीन तरह की चिंता होती है। एक जिसको हम कहते हैं Real एंग्जाइटी, जो कि कहते हैं वास्तविक चिंता। दूसरा जिसको कहते हैं Neurotic एंग्जाइटी, जिसको कहते हैं हिंदी में बड़ी क्लिष्ट हिंदी है, मनःस्तापीय। मैं यहां पर लिख देता हूं, Neurotic एंग्जाइटी को लिख देता हूं मैं, मनःस्तापीय चिंता। वास्तविक चिंता तो आपको समझ में आ गई कौन सी है, Real एंग्जाइटी। फिर तीसरी होती है Moral Anxiety. मॉरल को क्या कहते हैं, नैतिक, नैतिक चिंता। ये तीन हिंदी नाम हैं इन चिंताओं के। अब Real एंग्जाइटी को समझते हैं। Real एंग्जाइटी का मतलब क्या है? Real मतलब भाई साहब वास्तविक जो खतरा है उससे आपको डर लग रहा है, Real डेंजर आपके सामने है और उस Real डेंजर के लिए एक इमोशनल स्टेट जो अनप्लेजेंट है, जो डर वाली स्टेट है, वो क्या है, वो Real एंग्जाइटी है। अभी आप जिस कमरे में हैं और उस कमरे में सांप आ जाए तो क्या होगा? मतलब कि सांप क्या है, एक Real डेंजर है, और जैसे ही सांप आएगा, ओह सांप आ गया, अब क्या है, डर लग रहा है। अब वो जो डर है जो सांप के कारण है, वो क्या है, वो है आपकी Real एंग्जाइटी। मैंने क्या कहा था, डर अवश्य होगा चिंता में, कि जैसे ही सांप आया, अरे अब मुझे डर लग रहा है, मतलब कि आपको Real एंग्जाइटी हुई है, क्योंकि वो Real डेंजर है, दिख रहा है। अब सांप जैसे ही चला जाएगा, अरे चला गया, अच्छा हुआ चला गया, नहीं तो पता नहीं क्या करता। मतलब कि आपका जब Real डेंजर आता है तो डर लगता है, और Real डेंजर आपसे दूर चला जाता है तो आपको डर नहीं लगता, आपका डर कम हो जाता है। और डर कम होने का मतलब क्या है, आपकी चिंता कम हो जाती है। और यहां पर मैंने आपको कहा था कि इन तीन बातों को यूज करने वाला हूं मैं, इड, ईगो और सुपर ईगो। ईगो क्या कर रहा है, आपकी personality को कंट्रोल कर रहा है। अगर आप Real डेंजर में देखेंगे तो मैंने लिखा हुआ है Real डेंजर मतलब कि Real एंग्जाइटी, मैंने लिखा हुआ है ego depends on external environment. Ego क्या कर रहा है, ईगो आपकी personality को कंट्रोल करेगा, लेकिन जैसे ही एक्सटर्नल एनवायरनमेंट मतलब कि सांप आ गया, मतलब कि आग लग गई, मतलब कि भूकंप आ गया, अब मेरा जो ईगो है वो उस पर डिपेंड कर रहा है। क्यों? क्योंकि भाई साहब वो Real डेंजर कम हुआ तब मेरा डरना कम होगा, वो Real डेंजर गया, बिल्डिंग हिलना बंद हुई तो मेरा डर कम होगा। मैं किसके ऊपर निर्भर हूं? क्या मैं अपने ऊपर निर्भर हूं उस समय? नहीं, मैं मतलब ईगो।
इगो डिपेंड कर रहा है उस Real डेंजर के ऊपर, मतलब कि जो आपके सामने जो कुत्ता है, जो शेर है, जो भालू है, जो अर्थक्वेक है, इनके ऊपर कि जैसे ही ये अर्थक्वेक रुकेगा तब चिंता कम होगी। मतलब मेरा ईगो किस पर निर्भर कर रहा है? एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में जो डर वाले जो ऑब्जेक्ट्स हैं, जो डर उत्पन्न कर रहे हैं, उनके ऊपर। यह है आपकी Real एंजाइटी। अब दूसरी आती है Neurotic एंजाइटी। देखिए, जब भी Neurotic एंजाइटी की बात करते हैं ना, लोग कहते हैं साहब न्यूरॉन से रिलेटेड शायद होगी, शायद शायद नर्वस सिस्टम से रिलेटेड ये एंजाइटी होगी। बिल्कुल गलत, ना न्यूरॉन से रिलेटेड एंजाइटी है और ना ही नर्वस सिस्टम से रिलेटेड एंजाइटी है। Neurotic एंजाइटी एक नाम है, लेकिन वो न्यूरॉन्स या न्यूरो या नर्वस सिस्टम से रिलेटेड नहीं है। यहां पर Neurotic एंजाइटी में फिर आते हैं हम यहां पर इड ईगो सुपर ईगो। देखिए, Neurotic एंजाइटी कब उत्पन्न होती है? चिंता कोई भी हो, चाहे वो Real हो, Neurotic हो, मोरल हो, डर होगा ही होगा, डर लगेगा, मतलब कोई इमोशनल अनप्लेजेंट स्टेट आएगी। अब Neurotic एंजाइटी का मतलब क्या है? देखिए, जब इड ID, जो इड है, अगर आपने ये इड ईगो सुपर ईगो आप नहीं जानते हो तो पहले मेरा पहला वाला वीडियो देखिएगा इड ईगो सुपर ईगो का, तब आपको समझ में आएगी वो टॉपिक भी और ये टॉपिक भी। इड की इंपल्स बहुत ज्यादा हावी है, इड के विचार, इड की इमोशंस, इड की इच्छाएं बहुत ज्यादा हावी हो गई है। कहां पर? माइंड में। मान के चलते हैं एग्जाम्पल, हमारे माइंड में ही हावी होगी कोई भी चीज। इड की इच्छाएं बहुत ज्यादा हावी हो गई। और मैं आपको बताऊं कि इड की इच्छाएं, इड के विचार, इड के अनुभव कैसे होते हैं? शेमफुल, सेक्सुअल, एग्रेसिव, ऐसे ये अनुभव इड के होते हैं, बायोलॉजिकल। अब जैसे ही आप सीधी सीधी मान के चले कि कोई गंदे विचार, आप सीधा मान के चले गुस्से वाले विचार या गुस्से वाली इच्छाएं, सीधा मान के चले कि जो सेक्सुअल इच्छाएं हैं वो जो शरीर को खुशी देती है, वो इच्छाएं या वो विचार जब वो बहुत ज्यादा हावी हो गए, बहुत ज्यादा हावी हो गए, अब बहुत ज्यादा हावी हो गए तो क्या होगा? ईगो कंट्रोल करेगा कि भाई साहब ज्यादा ऊपर जाने की जरूरत नहीं है, इड की इच्छाओं को ज्यादा मत बढ़ाओ, कंट्रोल में रहो, कंट्रोल में रहकर पूरा करो, कंट्रोल में रहना है। क्या बात हो रही है? ईगो उसको बैलेंस करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन इड की इच्छाएं बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा। मतलब अब आपको ईगो क्या कर रहा है? ईगो कह रहा है भाई साहब मैं रोक नहीं पाऊंगा जो मेरे माइंड के अंदर चीजें चल रही हैं, कि मैं कुछ गलत काम ना कर दूं। मतलब कि इड की इच्छाएं कैसी है? गलत इच्छाएं होती हैं, शेमफुल होती हैं, सेक्सुअल होती है, एग्रेसिव होती हैं, बायोलॉजिकल होती हैं। वो वो जो इच्छाएं हैं किसी आदर्श स्तर पर पूरी हो तो ठीक है, लेकिन अगर बहुत ज्यादा हो गई, बहुत ज्यादा हो गई तो आपका ईगो क्या करता है, उसके ऊपर लगाम लगाने की कोशिश करता है, लेकिन ईगो क्या है, वीक है, लगाम नहीं लगा पा रहा है, तो फिर आपके अंदर एक चिंता उत्पन्न होती है जिसको कहते हैं Neurotic एंग्जाइटी। इसका मतलब क्या है, ego depends on the impulses of id, कि ईगो उस इंपल्स, उस इड की इंपल्स पर, उस इड के विचारों पर, उस इड की इच्छाओं पर, उस इड के अनुभवों पर, उस इड की संवेदनाओं पर निर्भर कर रहा है। क्योंकि भाई साहब इड की इच्छाएं ज्यादा हो गई, गलत काम हो जाएगा। अभी गलत काम हुआ नहीं है, हो जाएगा। अब ईगो कह रहा है अरे गलत काम हो ना जाए, मैं अपने आप को कंट्रोल करता हूं, नहीं विवेक बिल्कुल नहीं, गलत काम नहीं, एग्रेशन नहीं, सेक्सुअल इंपल्सेस नहीं, मतलब आप क्या कर रहे हो, मन को शांत करने की कोशिश कर रहे हो, लेकिन मन के अंदर एक तूफान आ रहा है, नहीं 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 नहीं। अब उस समय जो आपके मन की स्थिति आप, आप देखिएगा, उस समय मन की स्थिति क्या होगी, अब कंट्रोल नहीं होगा, अब मैं कंट्रोल नहीं कर पाऊंगा, अब मैं वो जो कंट्रोल नहीं कर पाऊंगा वो जो फीलिंग है, मतलब उसमें भी तो एक डर है ना कि आप कंट्रोल नहीं कर पाओगे किसी चीज को, अपने इमोशंस को कंट्रोल नहीं कर पाओगे, अपनी इच्छाओं को कंट्रोल नहीं कर पाओगे, तब एक चिंता उत्पन्न होगी जिसे कहते हैं Neurotic एंग्जाइटी। फिर आते हैं तीसरी, Moral Anxiety. अब फिर वापस इड ईगो सुपर ईगो की बात आ गई। अब यहां पर क्या था, इड की इंपल्स बहुत ज्यादा हावी है, लेकिन अब मान के चलते हैं गलत काम आपने कर दिया, कर दिया, जो भी गलत काम हो एक्स वाई जेड, आपने गलत काम कर दिया, आपने जो इड की इंपल्स जो बहुत ज्यादा हो, हावी हो रही थी, आपका ईगो उसको रोक नहीं पाया और आपने कुछ भी गलत कर दिया। एक्स वाई जेड जो भी कुछ हो सकता है, एग्रेसिव हो सकता है, हेटफुल हो सकता है, सेक्सुअल हो सकता है, कुछ भी कर दिया आपने, बिल्कुल गलत काम कर दिया। अब Moral Anxiety अब उत्पन्न होगी। आप इसको छोटी सी बात समझ लें, जब आप कोई गलत काम करते हैं और आपका गलत काम करने के बाद आपका जो सुपर ईगो है वो आपको दंड देता है, वो आपको पनिशमेंट देता है। किसके रूप में पनिशमेंट देता है? अरे गलत हो गया, गिल्ट। गिल्ट आपके अंदर जब आती है, जब आपके अंदर इंफीरियरिटी आती है, जब आपके अंदर इनसिक्योरिटी आती है, मैंने ये क्या कर दिया, मुझे नहीं करना चाहिए था, मैंने गलत कर दिया, गलत कर दिया। अभी जब तक हुआ नहीं था, आपका ईगो कंट्रोल नहीं कर पा रहा था, तब तक तो Neurotic एंग्जाइटी थी, लेकिन जैसे ही आपने गलत कर दिया और गलत करने के बाद ओहो नहीं, गलत हो गया, गलत हो गया मतलब अब आपको पछतावा हो रहा है, और वो पछतावा कौन देगा? Ego depends on super ego, क्योंकि सुपर ईगो किस पर निर्भर कर रहा है? नैतिकता पर। अब नैतिकता के जो, जो भी पक्ष है, जो भी पहलू, जो भी विचार आपके अंदर हैं, वो कहते हैं अरे क्यों गलत कर दिया, गलत नहीं करना चाहिए था। अब उस समय जो गलत नहीं करना चाहिए था, मतलब कि गिल्ट आपके अंदर हो रही है, इनसिक्योरिटी आपके अंदर आ रही है, इंफीरियरिटी आपके अंदर आ रही है, पछतावा आपके अंदर आ रहा है, वो जो फीलिंग है वो है आपका Moral Anxiety.
समझिएगा इसको बड़े प्यार से, वो है आपकी Moral Anxiety. अब इन तीनों में अगर आप देखेंगे तो ईगो डिपेंड करता है, ईगो निर्भर होता है। पहले में ईगो निर्भर था एक्सटर्नल एनवायरनमेंट पर, भाई साहब अगर खतरा आएगा तब चिंता होगी, खतरा जाएगा चिंता खत्म हो जाएगी। Neurotic एंजाइटी में भी ego depends on the impulses of id, इड की इंपल्स कम हो गई Neurotic एंजाइटी कम हो गई, इड की इंपल्स ज्यादा हो गई तो ईगो कंट्रोल नहीं कर पा रहा है। फिर moral anxiety, ego depends on super ego. अब क्या कर रहा है, गलत काम हो गया, सुपर ईगो डंडा लेके बैठा हुआ, साले गलत काम कर दिया तूने, नहीं करना चाहिए था। उस समय कौन सी चिंता उत्पन्न हुई? Moral anxiety. तो ये कॉन्सेप्ट बहुत ही इंटरेस्टिंग है। यदि आप थोड़ा सा इमेजिन करें, जो जो मैंने कॉन्सेप्ट बताया उसको इमेजिन करें कि आपकी लाइफ में क्या ऐसा होता है, जब आप उससे कोरिलेट करेंगे ना तब आपको समझ में आएगा कि यस, हाँ, ये Real एंजाइटी है, ये Neurotic एंजाइटी है और ये Moral Anxiety है। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलते हैं। लेकिन इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, और यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो थोड़ा लोगों तक शेयर करें कि वो भी इन कॉन्सेप्ट्स को समझने की कोशिश करें। Thank you.